हेलो दोस्तों एम एस एक्सेल के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी डेटा को हम सॉर्ट कैसे करते हैं। सॉर्ट इन द सेंस हम किसी भी डेटा को इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में कैसे प्लेस करते हैं, राइट। तो उसे करने के लिए हमने यहाँ पे कुछ डेटा लिया है। बेसिकली हमें सॉर्ट करना है यहाँ पे एक horizontally, that means हमें रो वाइज और सॉर्ट करना है, और vertically, that means हमें कॉलम वाइज डेटा को सॉर्ट करना है, राइट। तो सॉर्ट करने के लिए सबसे पहले हम horizontally सॉर्ट करेंगे। तो हमने डेटा लिया है सॉर्ट horizontally, इस डेटा को हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ कॉर्नर में आएंगे, आपको यहाँ पे ऑप्शंस दिख रहा होगा सॉर्ट एंड फिल्टर का, इस ऑप्शंस पे हम क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे कस्टम सॉर्ट वाले ऑप्शंस पे जाएंगे, राइट। यहाँ पे आने के बाद ऑप्शंस पे हमें जाना है। ऑप्शंस पे जाने के बाद नीचे आपको दिख रहा होगा sort left to right, right. हमें लेफ्ट से राइट में सॉर्ट करना है, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ओके प्रेस करेंगे। अब यहाँ आएंगे sort by, sort by means हमें कौन सा रोज़ को सॉर्ट करना है, तो हमारा रोज़ नंबर थर्ड है, इस पर हम सेलेक्ट करेंगे और ओके प्रेस कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा डेटा सॉर्ट हो गया, राइट, जो कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में twelve, twenty three, thirty six, forty five, sixty five, again sixty five and hundred, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमारा डेटा सॉर्ट हो गया। अब हमें vertically डेटा को सॉर्ट करना है, that means हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में टॉप टू बॉटम में सॉर्ट करना है, राइट। तो इसके लिए हम डेटा को सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद अगेन हम सॉर्ट एंड फिल्टर वाले ऑप्शन में आएंगे। यहाँ पे आने के बाद कस्टम सॉर्ट, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हम। Then options में जाएंगे। अभी हमें डेटा को सॉर्ट करना है टॉप टू बॉटम, यानी कि ऊपर से नीचे तक हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में करना है। तो इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, ओके पे प्रेस करेंगे और यहाँ पे आएंगे sort by. Sort by means हमें कौन सा कॉलम को सॉर्ट करना है, तो ये कॉलम हमारा ई हो गया, राइट। तो कॉलम ई को हमें सॉर्ट करना है, इस पर क्लिक किया हमने एंड ओके प्रेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा डेटा इंक्रीजिंग ऑर्डर में टॉप टू बॉटम में सॉर्ट हो गया, right. Five twenty three this is in increasing order. So इस तरीके से हम जो है ना डेटा को horizontally और vertically M S Excel sheet के अंदर में सॉर्ट कर सकते हैं। सो थैंक यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.